Hello friends, welcome back to my channel Basic Linguistics. Today we are discussing the topic of poverty of stimulus by Noam Chomsky. So so, इसमें हम देख लेंगे कि poverty of stimulus का जो आर्ग्यूमेंट हो रहा था वो है क्या, उसको जानेंगे कि आखिर इसमें क्या चीज़ें थी जिसकी वजह से आर्ग्यूमेंट था और poverty of stimulus कहता क्या है, ये है क्या। सो poverty of stimulus की बात अगर हम करते हैं, so the poverty of stimulus argument is one of the most influential argument of Chomsky and it helps immensely in the further theorizing of language. So रफली roughly the argument is that the input a child gets from his environment is largely insufficient in itself to account for the kind of linguistic knowledge a child has. So, uh, सबसे पहले जानेंगे कि ये चीज़ें है क्या। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमको ध्यान में ये रखना है कि ये, ये आर्ग्यूमेंट जो है वो ये कह रहा है कि जो इनपुट मिलता है, जो एक चाइल्ड होता है जब वो लैंग्वेज को सीख रहा होता है, जो उसकी लिंग्विस्टिक नॉलेज होती है, उस टाइम पे जो उसको इनपुट दिया जाता है, जो भी उसके आसपास से या इन्वायरमेंट से जो भी जितना भी इनपुट पाता है वो इनसफिशियंट होते हैं उसके लिए आ, समझने के लिए। मतलब उतना सफिशियंट नहीं होता है कि वो सारी चीज़ें उसके माइंड में क्लियर हो जाएं। ये सारी जो इन, उनको इनपुट मिल रही है वो इनसफिशियंट होती है to account for the kind of linguistic knowledge a child has. तो जि-, जितनी मतलब जितना नॉलेज उनको होना चाहिए, जो चीज़ें उनको क्लियर होना चाहिए माइंड में, वो सारी चीज़ें क्लियरिटी के लिए जितनी नॉलेज उनको देना या जितनी इनपुट चाहिए होती है उतनी इनपुट उनको नहीं मिल पाती है। ये इनसफिशियंट होता है, इसलिए इसको इनसफिशियंट है, इसलिए इसको पोवर्टी कहते हैं। समझ रहे हो, पोवर्टी कहते हैं। एंड Stimulus, Stimulus की पोवर्टी क्यों कहलाएगी? क्योंकि जो इनपुट मिलता है that is called stimulus also. So stimulus आपको इनसफिशियंट होगी तो वो poverty of stimulus आपकी कहलाएगी। After that, that is a, uh, that is, uh, the output of, output of the language acquisition process is radically undetermined by the input. So क्या होता है जब आपको इनपुट ही इनसफिशियंट मिलता है तो कई बार क्या होता है जब आप उसी चीज़ को फिर आउटपुट में जब, uh, कन्वर्ट करते हो तो वो भी थोड़ा अनडिटरमाइंड हो जाता है क्योंकि आपको इन-, इनपुट ही इनसफिशियंट मिलती है। एंड, uh, यहाँ पे मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल लेके, uh, आपको बताती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, जब, uh, जो चाइल्ड होता है वो सीखता है, ठीक है, लैंग्वेज जब सीखता है, जब धीरे-धीरे वो सीखने की कोशिश करता है, इनपुट उनको क्या दिया जाएगा, कहीं पे लोग क्या, जैसे ईडी फॉर्म है, ठीक है, ईडी फॉर्म वाले जितने भी वर्ड्स होते हैं वो लोग ईडी फॉर्म वाले वर्ड्स यूज़ करते हैं एज अ थर्ड, अ, जो, अ, थर्ड फॉर्म में है ना, या हम, अ, ये कह सकते हैं कि जब भी आपकी, अ, बात आती है कि आप, अ, जो आपका, उम, पास्ट टेंस हो गया, पास्ट टेंस मार्कर में भी कभी कभी है ना ईडी फॉर्म लगता है, या आप कह सकते हैं जो परफेक्ट है, परफेक्ट में भी ईडी फॉर्म लगते हैं। तो जब ऐसी बातें करते हैं तो हम जो बच्चा होता है उसको माइंड में ये होता है कि जब भी हम सेकेंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म की बात करेंगे उसमें ईडी लगाना है। Then वो जितने भी उसको वर्ब दिया जाएगा, जितने भी उसको वर्ड्स ऐसे दिए जाएँगे, वो सब में ईडी ईडी फॉर्म लगाता है। तो उसको इतनी सारी नॉलेज या इतनी सारी इनपुट नहीं दी जाती कि इसमें ईडी लगाना है, फिर कुछ और दूसरा अगर वर्ड है जिसमें ईडी नहीं लगता है उसमें नहीं लगाना है, ये सारी चीज़ें पूरी इन्फॉर्मेशन को नहीं दी जा पाती। तो उनको सिर्फ इनपुट ये रहता है कि like first and past morpheme जो भी है ईडी फॉर्म है तो ईडी फॉर्म लगा देना हमको। तो एक तरह से ये Poverty of Stimulus कहला जाता है कि उनको पूरी तरह से नॉलेज नहीं होता, और जैसे ही वो ये सारी चीज़ें सुनते हैं then output भी उनका कुछ इसी प्रकार रहता है, वो ईडी फॉर्म जोड़ के ही सारी चीज़ें वो सोचते हैं कि यही सही है। ऐसे ही एस फॉर्म की भी है, तो कई सारे जो प्लूरल फॉर्म होते हैं एस फॉर्म से बनते हैं। तो जितने भी वर्ड्स दिए जाएँगे उनको लगेगा कि हम एस फॉर्म जोड़ के ही हम प्लूरल फॉर्म बनाएँगे, जबकि क्या होता है कि बहुत सारे वर्ड्स इरेगुलर वर्ब्स जो होते हैं या फिर हम कह सकते हैं जिनका जिनमें एस नहीं जुड़ता है उनमें भी वो एस जोड़ देते हैं। जैसे चाइल्ड का ही चिल्ड्रन ना कहकर चाइल्ड्स कहना, तो कुछ इस तरह से, तो उनको एक Poverty of Stimulus रहता है। सो, इसी इसी को ही बेसिकली हम इसमें देखते हैं। So as an uh, answer to this, uh, nativist proposed the children are born with innate domain specific knowledge which aids the acquisition process. ठीक है, सो एक्विजिशन प्रोसेस के टाइम पे उनका क्या था, नेटिविस्ट जो प्रपोज किए थे उनका ये था कि जब चिल्ड्रन उनका जब बॉर्न होते हैं या बर्थ लेते हैं उस टाइम पे जो इनेट होता है, उनकी इनेट कैपेबिलिटी या डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज होता है उनके पास, जो एक्विजिशन प्रोसेस में हेल्प करता है। And Poverty of Stimulus is the controversial argument from linguistics that children are not exposed to rich enough uh, data uh, within, uh, within their linguistic envir- environments to acquire every feature of their language. तो uh, यही कह रहा है कि इसमें जो चिल्ड्रन होते हैं उनको इतना ज़्यादा जो रिच, जो जितने डाटा आपको रिच इनफ मिलना चाहिए उतना नहीं मिल पाता है उनके इन्वायरमेंट से। So Uh, this is considered evidence contrary uh, to the empiricist idea that languages uh, uh, learned solely through experience. तो जैसे uh, इतना नहीं मिल पाता है, बट ये कह सकते हैं कि उनको इन्वायरमेंट से इतनी सारी जानकारी नहीं मिल पाती है इनपुट द्वारा, तो उनके पास ये रहता है कि बर्थ के टाइम पे ही उनके माइंड में एक, हम जैसे बात कर रहे थे इनेटनेस हाइपोथेसिस की, तो एक इनेट कैपेबिलिटी पहले से ही रहती है, तो वो सारी चीज़ों को समझते हैं। एंड एम्पिरिसिस्ट इसके विपरीत क्या बोलते हैं एम्पिरिसिस्ट कि नहीं, ब्लैंक स्लेट होते हैं, माइंड में ऐसा कुछ नहीं होता। सो इसलिए ये मतलब एक कंट्रोवर्सी कहना चाहिए हुई या आर्ग्यूमेंट हुई दोनों में कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। So the poverty of stimulus is assertion that natural language grammar is unlearnable given the relatively limited data available to uh, children learning a language, and therefore that his uh, that this knowledge is supplemented with some sort of innate uh, linguistic capacity. So एक बात और याद रखना है कि जैसे हम बात कर रहे हैं, हमें हमने अभी कहा कि जो इन्वायरमेंट से उतनी ज़्यादा जो स्टिमुलस है या हमको इनपुट है वो अच्छे तरह से नहीं नहीं मिल पाती है, मतलब एक पोवर्टी रहता है। सो, यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि जब ऐसा होता है तो हमें फिर कैसे समझ में आता है कि अदर चीज़ें भी हैं जिनको हमें ध्यान रखना है। तो इस यहाँ पे हमें इन्नेट का ध्यान रखना होता है क्योंकि बर्थ के टाइम पर ही आपके माइंड में इतनी कैपेबिलिटी रहती है या एक तरह से एक जो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस की जब बात करते हैं एल ए डी के, तो वो चीज़ें पहले से ही रहती है ताकि हम बाहर की चीज़ों को फिर समझ सकें। सारी चीज़ें हम इन्वायरमेंट से नहीं सीख सकते हैं, ठीक है। सो लिमिटेड डाटा जब आपको दिया जाता है और साथ ही बात करें अगर आपके जो नेचुरल लैंग्वेजेस होती हैं, जो आपके नेटिव लैंग्वेजेस होती हैं, उसमें आपको कभी सिखाते मतलब वैसे ग्रामर आपकी या फिर उस तरह आपको नहीं बताया जाता है। जो नेटिव लैंग्वेज रहता है वो बेसिकली आपको पता होता है, ऑलरेडी आप बोलने लग जाते हो, लेकिन ये नहीं पता रहता कि इसमें क्या ग्रामेटिकल चीज़ें हैं या क्या नहीं। और कभी आप गलती भी नहीं करते उसको, बिना सीखे, बिना कुछ किए, बिना ग्रामर पढ़े आपको वो क्लियरली आती है। तो ये सारी चीज़ें क्या थी कि एक तरह से नॉलेज ऑलरेडी रहता है माइंड में जो कि हेल्प करता है समझने के लिए। So nativist claim, wait, okay, so nativist claim that humans are born with a specific representational adaptation for language and that both funds and limits their competence to acquire a specific type of natural language over the course of their cognitive development and uh, linguistic maturation. So nativist का ये कहना है कि जो ह्यूमंस होते हैं वो बॉर्न होते हैं किसके साथ, एक स्पेसिफिक रिप्रेजेंटेशन अडाप्टेशन, ठीक है, अडाप्टेशन के साथ, जो कि लैंग्वेज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते होता, होता है और उसके फंड्स के लिए, लिमिट्स के लिए, जो भी कॉम्पिटेंस होती है स्पेसिफिक लैंग्वेज को लेकर, आपकी नेचुरल लैंग्वेजेस को लेकर, वो सारी चीज़ें एक उसके साथ एक स्पेसिफिक नॉलेज के साथ ही बच्चा जन्म लेता है। और फिर जैसे जैसे उनकी इन्वायरमेंट चेंज होती है वो उस इन्वायरमेंट में भी थोड़ा बहुत इन्वायरमेंट का इफेक्ट होता है और लैंग्वेज जो बोलते हैं वहाँ पे उसका भी इफेक्ट होता है। बट उससे पहले बर्थ के टाइम पर ही हर बच्चे के दिमाग में एक पहले से कैपेबिलिटी रहती है। So the argument is now generally used to support theories and hypothesis of generative grammar. The term poverty of stimulus the coined by Noam Chomsky in his work Rules and Representations. So the thesis emerged for Uh, several of uh, several of Chomsky's writing on the issue of language acquisition. The argument has been the controversial within the field of linguistics, forming the backbone for the theory of universal grammar. So argument in uh, support the poverty of stimulus are not attempting to appeal to innate principle in uh, innate principle in exchanging the learning appeals for um, of universal grammar. So कुछ इस तरह से हम देख सकते हैं कि पॉवर्टी ऑफ Stimulus की कुछ थ्योरी उस तरह थी और साथ ही साथ हमने ये भी देख लिया कि कौन उनके सपोर्ट में है और कौन विपरीत है। तो जो नेटिविस्ट हैं जिसमें आपके नॉम Chomsky आते हैं और जो एम्पिरिसिस्ट हैं, ये दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट हो रही थी। और Poverty of Stimulus का यही मतलब है कि आपको जो इनपुट मिलता है इन्वायरमेंट से वो इतना रिच इनफ नहीं होता है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए। इसके लिए आपके बर्थ के टाइम पर ही आपको दिमाग में जो थोड़ा सा नॉलेजेबल जो लैड होता है, जो जिसको हम Linguistic एक्विजिशन डिवाइस कहते हैं, वो ऑलरेडी रहता है, उसके बेस पे ही हमें बहुत सारी चीज़ें समझ आती है। तो कुछ इस तरह से Poverty of Stimulus का आर्ग्यूमेंट था। I hope मैंने तो कोशिश की है इसको समझाने की, आप लोग को भी समझ में आया होगा। And thanks for watching guys. And आप लोग को अगर पीडीएफ चाहिए तो आप telegram group का लिंक मैं दे दूँगी, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much for watching.